हेलो फ्रेंड्स, बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आप ही के अपने यूट्यूब चैनल बिंग पहाड़ी में। ये वीडियो पांचवा वीडियो है जूनियर ऑफिस IT exam से रिलेटेड, उसकी स्टडी यहाँ पे हो रही है। ठीक है जी, तो बात करेंगे हम आज का स्टडी मटेरियल के बारे में। तो सबसे पहले देखा जाएगा कि जो डोस है, डोस किसके द्वारा लॉन्च किया गया था। तो जो डोस है, डोस शुरू में जो है आईबीएम के द्वारा लॉन्च किया गया था। और जो एन टी एफ एस सिस्टम जो है ये इंट्रोड्यूस किया गया था माइक्रोसॉफ्ट के द्वारा। जबकि जो है मल्टी यूज़र ऑपरेटिंग सिस्टम के एग्जाम्पल है यूनिक्स है, बी एम एस है और साथ में जो है एम बी एस है। बात करेंगे हम लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो ये जो बेस्ड है ये यूनिक्स ऑपरेटिंग सिस्टम पे बेस है। और जो फोर्ट्रान 2 है जो है फर्स्ट हाई लेवल लैंग्वेज है और जो ये 1958 में जो है इंट्रोड्यूस की गई थी। बात करेंगे हम the word processor used by DOS to write the program और इंस्ट्रक्शन। तो जो एम एस वर्ड में जो है यूज़ किया जाता है प्रोग्राम और इंस्ट्रक्शन को लिखने के लिए, तो वो है एडिट प्रोग्राम है। और साथ में जो है the indentation on a C D and D V D, तो उसे कहा जाता है ट्रैक्स। बात करेंगे हम ई आर डायग्राम की, तो ई आर डायग्राम में जो है रेक्टेंगल है, तो रेक्टेंगल से जो है एंटिटी दर्शाई जाती है, जबकि ओवल से जो है एट्रीब्यूट दिखाया जाता है। उसी तरीके से जो है रिलेशन है, जो रिलेशन डायमंड से दिखाया जाता है, और उसी तरीके से जो है इनके बीच जो है लाइन जो है लिंक को दर्शाती है। ठीक है जी। नेक्स्ट बात करेंगे हम डाटा डेफिनेशन लैंग्वेज कमांड्स की। तो क्रिएट है, ड्रॉप है, कमेंट है, रीनेम है, ट्रंकेट है और अल्टर है। ये जो हैं ये डाटा डेफिनेशन लैंग्वेज की कमांड्स हैं, जबकि डाटा मैनिपुलेटिंग लैंग्वेज कमांड के एग्जांपल हैं सेलेक्ट है, इंसर्ट है, अपडेट है, delete, merge, call, explain plan and next is lock tuple. उसी तरीके से जो है डाटा कंट्रोल लैंग्वेज की बात करेंगे कमांड की, डाटा कंट्रोल लैंग्वेज कमांड में ग्रांट और रिवोक आएगा। उसी तरीके से ट्रांसमिशन कंट्रोल लैंग्वेज कमांड में कमिट आएगा, रोल बैक आएगा, सेव पॉइंट और साथ में जो है ट्रैक सेट ट्रांजैक्शन है। कैलीग्राफी क्या होती है, तो कैलीग्राफी जो है set of characters of a particular design है। जबकि डॉक्टर ई होफ कोड ने जो है 12 रूल सेट किए हैं रिलेशनल डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम के। और जो है एन एडो क्वेरी, एन एडो क्वेरी जो, जो है स्पर ऑफ मूवमेंट क्वेश्चन है। साथ में जो है ग्रुप वेयर क्या है, groupware is a software है। ठीक है, और जो है रिंग टोपोलॉजी में कौन सा सिस्टम यूज़ किया जाता है, तो रिंग टोपोलॉजी में जो है टोकन सिस्टम इस्तेमाल किया जाता है। और जो है मैग्नेटिक ड्रम जो है इस्तेमाल किया गया था मेमोरी के लिए आई बी एम 650 में। जबकि जो है क्यू में जो है first in first go system use किया जाता है। जबकि बात करेंगे हम स्टैक की, तो स्टैक में जो है last in first go system इस्तेमाल किया जाता है। जो पहला इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर कंस्ट्रक्ट किया गया था वो मूर स्कूल में किया गया था और उसका नाम था इनियैक।
बात करेंगे पहले लैपटॉप की, तो पहला लैपटॉप जो है मार्केट में एप्सन के द्वारा लाया गया था एच एक्स ट्वेंटी। और data in a database at a particular point, तो उसे क्या कहा जाता है, उसे कहा जाता है एक्सटेंशन। जबकि C P U C P U scheduler जो है उसे जॉब शेड्यूलर भी कहा जाता है। और एंड्रॉयड जो है एंडी रूबिन ने जो है इन्वेंट किया है। और राउटर जो है कौन सी लेयर पे काम करता है, तो ये जो है नेटवर्क लेयर पे काम करता है। जबकि हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल जो है एक एप्लीकेशन प्रोटोकॉल है। और जो है डब्ल्यू ई पी की फुल फॉर्म जो है वो है वायर्ड इक्विवेलेंट प्राइवेसी। जबकि जो है लैन और इथरनेट जो है कौन सा टोकन सिस्टम यूज़ कर सकते हैं, तो ये जो है टोकन रिंग टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हैं। और जो है एथरनेट है जो है सी एस एम ए और सी डी जो है ये होता है, इसमें लिखा हुआ है इसका फुल फॉर्म जो है carrier sense multiple access C S M A का फुल फॉर्म है। जबकि स्टार टोपोलॉजी जो है एथरनेट यूज़ करता है। और जो है इंटरनेट कौन सा जो है टोपोलॉजी यूज़ करता है, तो इंटरनेट जो है हाइब्रिड टोपोलॉजी का इस्तेमाल करता है। जबकि ब्रिज जो नेटवर्किंग डिवाइस है ब्रिज, वो जो है डाटा लिंक लेयर पे काम करता है, ये सेकंड लेयर होती है। जबकि राउटर जो है नेटवर्क लेयर पे काम करता है और ये जो है ये थर्ड लेयर है। बात करेंगे हम स्विच की, स्विच भी जो है डाटा लिंक लेयर पे काम करता है। डाटा लिंक लेयर जो होती है वो सेकेंड लेयर होती है। बात करेंगे हम मैक की, तो मैक जो है 48 बिट एड्रेस इस्तेमाल करता है या 6 बाइट कह सकते हैं इसे। जबकि जो आईपी है वो बत्तीस बिट एड्रेस का इस्तेमाल करता है। जबकि टीसीपी आईपी जो है उसमें 4 लेयर्स होती हैं। और जो है world wide world W W जो है पहली पहला ब्राउज़र है और ये जो है इसे इन्वेंट किया है टिम बर्नर्स ली ने। जबकि जो है Apache H T T P server जो है बहुत ही पॉपुलर जो है H T P T H T T P server है और ये जो है वन नाइन नाइन सिक्स में इन्वेंट किया गया था। और जो है बाइट को जो है ऑक्टेट भी कहा जाता है। जबकि यू डी पी की फुल फॉर्म रहती है यूज़र डाटा ग्राम प्रोटोकॉल। ठीक है जी, तो आप देखेंगे यहाँ जो है लिखा गया है कि जो है एम एस सॉरी जो हमारा जो ब्राउज़र होता है उसमें जो पेज को रिलोड करने के लिए हम कौन सा कमांड यूज़ करते हैं, तो हम जो है रिफ़्रेश इस्तेमाल करते हैं। ऑप्शन में कंफ्यूज करने के लिए रिलोड और रिफ़्रेश दोनों आते हैं, तो इसका आंसर जो है रिफ़्रेश रहेगा। और जो है H T T P contain तीन पार्ट होते हैं एच टी टी पी में। और जो है बात करेंगे हम माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ की, तो देखेंगे आप माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ जो है डेवलप किया गया था माइक्रोसॉफ्ट द्वारा और जो है पहला रिलीज़ इसका उन्नीस नवंबर 1990 में था। जबकि ये जो लिखी गई है वो सी प्लस प्लस में लिखी गई है और 35 डिफरेंट लैंग्वेज में जो एम एस विंडोज़ था अवेलेबल था। और टाइप जो है ऑफिस सूट था। जबकि विंडो जो है सी ई सी ई यानी कंज्यूमर सर्वर, ये जो है 2006 में रिलीज़ किया गया था। और M S Word M S Word सबसे पहले जो है डोस के लिए निकाला गया था उन्नीस सौ तिरासी में और जो है उन्नीस सौ पचासी में जो है मैक ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए ये रिलीज़ किया गया था। उसी तरीके से जो है विंडो न्यू टेक्नोलॉजी जो है वो 1993 में आई थी। जबकि विंडोज़ 95 जो है बत्तीस बिट ऑपरेटिंग सिस्टम उन्नीस सौ पचानवे में आया था। 98 विंडोज़ जो है वो 1998 में आई थी। मिलेनियम एडिशन एम ई जो है 2000 में आया था, ये मल्टी यूज़र इंटरफेस था। और साथ में जो है एक्स पी जो है 2001 में आया था, विस्टा 2006 में, विंडोज़ 7 2009 में। उसी तरीके से विंडोज़ 8 और 10 जो है 2000, विंडोज़ 8 2012 में, जबकि 10 2015 में रिलीज़ किया गया था।
बात करेंगे हम एक्सेल की। एक्सेल जो है उन्नीस सौ पचासी में सबसे पहले मैक के लिए निकाला गया था, जबकि विंडोज़ के लिए ये जो है 1987 में अवेलेबल था। जबकि एम एस इन्फोपाथ जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर है उसका इस्तेमाल किया जाता है एक्स एम एल फॉर्म को डिज़ाइन करने के लिए। और 1942 में जो है मार्क वन हावर्ड आइकन ने जो है इन्वेंट किया था, जबकि पहला जनरेशन का जो कंप्यूटर था वो मैग्नेटिक ड्रम को स्टोरेज मीडियम की तरह इस्तेमाल करता था। और सेकेंड जनरेशन में जो है मैग्नेटिक कोर प्राइमरी, जबकि मैग्नेटिक टेप जो है ऑक्सिलरी स्टोरेज की तरह इस्तेमाल किए जाते थे। कोबल एंड फोर्ट्रॉन कौन सी जनरेशन की लैंग्वेज है, तो ये जो है सेकंड जनरेशन की लैंग्वेज है। जबकि उन्नीस सौ इक्यासी में जो है आईबीएम ने जो है होम कंप्यूटर निकाला था, जबकि उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में एप्पल ने जो है अपना मैकिनटोश जो है रिलीज़ किया था। ऐसा एंटीवायरस जो सॉरी ऐसा वायरस जो एंटीवायरस को डिटेक्ट करने के बाद जो है उसे डिलीट कर देता है तो इसे कहा जाता है रेट्रोवायरस। जबकि इनकैप्सुलेशन किससे रिलेटेड है, तो ये जो है इंफॉर्मेशन हाइडिंग का मेथड है। और जो है 2007 की एक्सटेंशन, ठीक है जी, 2003 तक जो है M S Word power point की एक्सटेंशन जो है सिंपल जैसे डी ओ सी है और पी पी टी है ऐसी थी। जबकि 2007 के बाद जो है इनके पीछे जो है एक्स एक्स जुड़ना शुरू हो गया है। तो 2007 से बाद जो भी माइक्रोसॉफ्ट का प्रोडक्ट आया है एप्लीकेशन सूट में, तो देख सकते हैं उसके जो है एक्सटेंशन इस तरीके के रहते हैं। और जो है नेक्स्ट है क्विक एक्सेस जो है टूल बार कहाँ पे आपको देखने को मिलती है, तो ये जो है आपको टाइटल बार में देखने को मिलती है। बात करेंगे हम एम एस ऑफिस की, तो एम एस वर्ड में जो है मैक्सिमम जूम आपको 500% मिलता है, एक्सेल में 400, जबकि पावर पॉइंट में भी आपको 400% का मैक्सिमम जूम आपको देखने को मिलता है। और एफ इलेवन, एफ इलेवन जो है चार्ट ड्रॉ करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। बात करेंगे हम कंट्रोल एम की, तो कंट्रोल एम जो है इस्तेमाल किया जाता है नई स्लाइड इंसर्ट करने के लिए पावर पॉइंट में। और रिबन जो होता है कहाँ पे लोकेटेड होता है, तो ये होता है बिलो the title bar, जबकि कंट्रोल शिफ्ट एल का इस्तेमाल किया जाता है बुलेट या नंबरिंग इंसर्ट करने के लिए। और अगर आप कुछ भी कट कॉपी करते हैं तो ये जो स्टोर रहता है टेम्प्रेरी क्लिपबोर्ड में। और अगर आप पावर पॉइंट को स्लाइड को रोकना चाहते हैं तो आप एस का इस्तेमाल कर सकते हैं, या फिर आप एस्केप से भी जो है स्लाइड शो रोक सकते हैं। Next is a font is a name set of characters that have the same characteristics. Normal view जो रहता है एक्सेल में जो डिफ़ॉल्ट व्यू रहता है वो नॉर्मल व्यू ही रहता है। और पेज ब्रेक इंसर्ट करने के लिए फार्मूला है कंट्रोल प्लस एंटर, जबकि सॉफ्ट रिटर्न के लिए शिफ्ट प्लस एंटर का इस्तेमाल किया जाता है। Pseudo code, pseudo code is also called a programming design language. Pseudo code code जो होता है उसे हम पीडीएल कह सकते हैं। जबकि high level language are a machine independent language है और जो इस्तेमाल करती हैं ये ट्रांसलेटर का इस्तेमाल करती हैं। बात करेंगे लैंग्वेजेस की, सबसे पहले जो है साइंटिफिक लैंग्वेज की बात करेंगे तो फोर्ट्रान जो है एक साइंटिफिक लैंग्वेज है, जॉन बैकस द्वारा 1957 में जो है इन्वेंट की गई थी। और एल्गोल जो है जॉन बैकस द्वारा ही जो है 1958 में इन्वेंट की गई थी। बात करेंगे हम कमर्शियल लैंग्वेज की, तो सबसे पहले जो है कोबोल है, ग्रेस हूपर ने 195 में इन्वेंट की थी। और RPG report program generator IBM द्वारा उन्नीस सौ इक्यासी में जो है निकाली गई थी। स्पेशल पर्पज़ लैंग्वेज की बात करेंगे तो हम एडीए है, मॉड्यूला है और मॉड्यूला 2 है, जो दोनों निकोलस रथ ने इन्वेंट की है। एसक्यूएल है और क्विल है, क्विल को कहा जाता है क्वेरी लैंग्वेज।
जबकि जो है मल्टीपर्पज़ लैंग्वेजेस का एग्जांपल है, ए पी एल है 1964 में इन्वेंट की गई थी, बेसिक है, पी एल वन है, सी है और पास्कल है। इनके जो इन्वेंशन ईयर हैं और जो है इनके इन्वेंटर हैं साथ में दिए गए हैं, आप नोट कर सकते हैं। जबकि कमांड लैंग्वेजेस ऑफ ओएस, ठीक है जी, कमांड सी आई जो करेक्टर यूज़र लैंग्वेजेस हैं वो डी सी एल है, शेल है, एम एस डोस है, ये जो है करेक्टर यूज़र इंटरफेस है, ठीक है जी, और ये लैंग्वेजेस हैं इसकी। और जो है आप देखेंगे कि जो है सी है, सी प्लस प्लस है, ये जो कंसीडर की जाती है मिडल लैंग्वेज लैंग्वेज मानी जाती है, मिडल लेवल लैंग्वेज मानी जाती है। जबकि सी जो है शार्प है, डेवलप किसके द्वारा किया गया था, तो ये जो है माइक्रोसॉफ्ट द्वारा डेवलप किया गया था। और जावा की बात करेंगे तो जावा जो है जैम गोसलिंग ने उन्नीस सौ पचानवे में इन्वेंट किया था, लोगो उन्नीस सौ सतासठ में आई थी। I R Q one, I R Q one जो होता है कीबोर्ड को असाइन किया जाता है, जबकि रीपर जो है पहला एंटीवायरस था, पहला एंटीवायरस रीपर हो गया। मैक एड्रेस जो है इस्तेमाल करता है 48 बिट को, जबकि आईपी एड्रेस जो है 32 बिट इस्तेमाल करता है, ठीक है जी, okay. Next is a cryptographic protocol use to secure H T T P connections is transport layer security, T L S होती है ये। और पहला पीसी वायरस जो है उन्नीस सौ छियासी में आया था, और ये जो था पर्सनल कंप्यूटर का वायरस था, जबकि पहला कंप्यूटर वायरस जो था वो क्रीपर था, और पहला बूट सेक्टर वायरस जो था वो ब्रेन ब्रैन जो भी कह सकते हैं आप, ये था। जबकि स्टार्ट बटन जो है इंट्रोड्यूस कब किया गया था, तो स्टार्ट बटन जो है उन्नीस सौ पचानवे में इंट्रोड्यूस किया गया था विंडोज़ 95 में। और पहला जो है एप्पल वायरस है उसका नाम था एप्पल टू, जबकि world wide web web sorry world wide web जो है W W W one nine eight nine में आया था। और यू एस बी किसके द्वारा इन्वेंट किया गया था, तो ये देख सकते हैं आप, यू एस बी जो है अजय बी भट्ट के द्वारा जो है इन्वेंट किया गया था। Next is difference analyzer was created in early nineteen twenty, उन्नीस सौ बीस में डिफरेंस एनालाइजर जो है इनके द्वारा जो है बुश के द्वारा इन्वेंट किया गया था, क्रिएट किया गया था। और जो है कोरल पैराडॉक्स क्या है, किसका एग्जांपल है, तो कोरल पैराडॉक्स जो है रिलेशनल डाटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम का जो है एग्जांपल है। और देख सकते हैं आप जो है एक्स एल एस टेक्नोलॉजी जो है कन्वर्ट करती है एक्स एम एल को एच टी एम एल में। अगर आपने एक्स एम एल को एच टी एम एल में कन्वर्ट करना है तो एक्स एल एस टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करेंगे। और फ्री I S P जो है पहला था नेट जीरो था, जबकि मार्क वन इन्वेंट किया गया था हार्वर्ड आइकन के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे हम डी बेस थ्री क्या है। डी बेस थ्री जो है एक डाटाबेस पैकेज है एम एस डोस का, जबकि बेसिक लैंग्वेज ऑफ यूनिक्स क्या है, तो बेसिक लैंग्वेज यूनिक्स की जो है असेंबली है। और सिस्टम डिस्क इस्तेमाल किया जाता है कोल्ड बूट करने के लिए पीसी को। और पर्सनल कंप्यूटर का फादर जो है एडवर्ड रॉबर्ट हैं। बात करेंगे नेपियर बोन्स की, तो नेपियर बोन्स जो है 1617 ईस्वी में इन्वेंट किए गए थे। और एबीसी कंप्यूटर जो है वो 1939 में जो है इन्वेंट किया गया था। पहली एडिंग मशीन की बात करेंगे तो पहली एडिंग मशीन जो थी वो पास्कलिन थी और 1942 में इन्वेंट की गई थी। पहली जो है मशीन जो कैलकुलेट कर सकती थी स्क्वायर रूट जो है स्टेप ट्रिकोनर है, और इसको जो है लेविनिटीज़ ने जो है इन्वेंट किया गया किया था।
पहली लेडी प्रोग्रामर की बात करेंगे तो ये जो है लेडी लवलेस है। और एनालिटिकल इंजन जो है पहला जनरल पर्पस कंप्यूटर था। जबकि फादर ऑफ इंडियन कंप्यूटर की बात करेंगे तो विजय पांडुरंग भटकर हैं। और वर्ल्ड फर्स्ट सुपर कंप्यूटर की लिस्ट दी गई है, आप देख सकते हैं कि ये जो वर्ल्ड के टॉप थ्री सुपर कंप्यूटर हैं इनका नाम यहाँ दिया गया है। पहला जो है जापान के पास है, दूसरा अमेरिका, तीसरा जो है चीन के पास है। ये जो है 2020 का जो है डेटा है। और टैबुलेटिंग मशीन का इस्तेमाल किया गया था अमेरिकी जनगणना करने के लिए। जबकि जो है पहला फर्स्ट फ्रीली प्रोग्रामेबल कंप्यूटर कौन था, तो ये जेड वन था और ये 1936 से 38 के बीच इन्वेंट किया गया था। और जो है बाइनरी सिस्टम जो है एबीसी कंप्यूटर में इस्तेमाल की जाती थी। और पहला इलेक्ट्रॉनिकल डिजिटल कंप्यूटर की बात करेंगे तो इनियैक था। और पहला इलेक्ट्रोमैकेनिकल कंप्यूटर जो था मार्क वन था। जबकि first computer to store program जो पहला कंप्यूटर था स्टोर प्रोग्राम के लिए एस डेक था। जबकि परम सिद्धि जो है सिक्सटी थर्ड रैंक पे है। प्रत्यूष जो है भारत का सुपर कंप्यूटर वेदर फोरकास्टिंग में इस्तेमाल किया जाता है सेवेंटी एट रैंक पे है। जबकि मिहिर वन फोर्टी सिक्स रैंक पे कंप्यूटर है। वर्ल्ड फर्स्ट सुपर कंप्यूटर कौन था, तो विश्व का जो है सी डी सी छः सौ साठ सॉरी छः हज़ार छः सौ जो है उन्नीस सौ चौंसठ में जो है इन्वेंट किया गया था, ये सी डी सी था। और data mart is a subset of data warehouse. John Napier algorithm जो है सोलह सौ चौदह ईस्वी में आया था। और एनालिटिकल इंजन की बात करेंगे तो अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में इसकी इन्वेंशन की गई थी। आगे देखेंगे आप ए एम पी एस जो है पहला जनरल सेलुलर फ़ोन था, जबकि डी एम पी जो है सेकंड जनरेशन का था और डी एम पी जो है डिजिटल वर्जन था ए एम पी एस का। उसी तरीके से बात करेंगे father of W W W की, तो ये जो है टिम बर्नर्स ली है। 1989 में डब्ल्यू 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 का इन्वेंशन किया गया था। मेन फ्रेम कंप्यूटर जो है 8 बिट का E V C D I C इस्तेमाल करता है। और हॉटमेल जो है 1996 में सबीर भाटिया द्वारा जून महीने में इसका इन्वेंशन किया गया था, इसको डेवलप किया गया था। और हैप्पी बर्थडे वायरस जो है हैप्पी बर्थडे जोशी 1990 में आया था, इंडिया का पहला कंप्यूटर वायरस है। जबकि एलेक क्लोनर जो है first virus to hit PC world wide है। ठीक है, आईसीएमपी जो है इस्तेमाल किया जाता है एरर रिपोर्टिंग के लिए, बहुत बार रिपीट हुआ है ये क्वेश्चन। ठीक है जी, ओके। विंडोज़ वन की वन पॉइंट ज़ीरो की बात करेंगे तो ये उन्नीस सौ पचासी ईस्वी में आई थी और टू पॉइंट ज़ीरो जो है उन्नीस सौ सतासी में आई थी। जबकि M S Windows got success, ठीक है, माइक्रोसॉफ्ट विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम जो है सक्सेसफुल हुआ था जब इसे जो है पेज मेकर इंट्रोड्यूस किया गया था। ठीक है जी, ओके। विंडो 3.0 की बात करेंगे तो ये जो है 1990 में मल्टीटास्किंग के साथ आई थी। विंडोज़ 95 उन्नीस सौ पचानवे में, मिलेनियम एडिशन 2000 में, एक्सपी 2001 में, विस्टा 7 में और विंडो 7 2009 में, विंडो 8 2012 में आई थी, जबकि 10 दो है 2015 ईस्वी में आई थी। और जीरोक्स कॉरपोरेशन ने जो है ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस जो है इन्वेंट किया था, इंट्रोड्यूस किया था। एम एस ऑफिस जो है पहले जो है 1989 में मैकिनटोश एप्पल के लिए रिलीज़ किया गया था, जबकि एम एस ऑफिस जो है विंडोज़ के लिए 1990 ईस्वी में इंट्रोड्यूस किया गया था।
कंट्रोल प्लस फंक्शन की टू की बात करेंगे तो ये प्रिंट प्रीव्यू के लिए इस्तेमाल की जाती है। और देखेंगे कि जब आप टेक्स्ट लिखते हैं तो उसके नीचे अलग अलग कलर की लाइंस आती है एम एस वर्ल्ड में, एम एस ऑफिस में, ठीक है। तो लाल लाइन का कारण होता है स्पेलिंग एरर, ठीक है। लाइन लाइन रेड लाइन दिखाती है कि स्पेलिंग एरर है, जबकि ग्रीन लाइन जो ग्रीन कलर की लाइन आती है वो ग्रामर की एरर को दर्शाती है, जबकि नीली लाइन जो होती है वो इनकंसिस्टेंट फॉर्मेटिंग को शो करती है। और 1906 ईस्वी में वैक्यूम ट्यूब इंट्रोड्यूस किया गया था, जबकि computer with eight zero two eight six micro processor जो है एटी कंप्यूटर था। और डिजिटल कंप्यूटर डेवलप किए गए थे प्राइमरीली यूएसए में। 1924 की बात करेंगे, इन 1924 आईपीएम बोस, आईबीएम को किस नाम से जाना जाता था 1924 में, तो ये है कंप्यूटिंग टैबुलेटिंग रिकॉर्डिंग को। जबकि 16 बिट कंप्यूटर सिस्टम में जो है कितने एड्रेस हो सकते हैं, तो इसमें हो सकते हैं पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस फ्लिप फ्लॉप। फ्लिप फ्लॉप जो है इंटीग्रेशन ऑफ रजिस्टर होता है, ठीक है। रजिस्टर की इंटीग्रेशन जो है फ्लिप फ्लॉप कहलाती है। नेपाल में जो है पहली बार कंप्यूटर इंट्रोड्यूस किया गया था तो वो था आई बी एम चौदह सौ एक, जबकि शिफ्ट रजिस्टर अलो करता है हमें मूव करने के लिए लेफ्ट और right of the operation. I B M छः सौ पचास जो था मोस्ट पॉपुलर पहले जनरेशन का कंप्यूटर था। नेपियर बोन्स में ग्यारह रोड्स होती हैं। पहला लैपटॉप था एप्सन उन्नीस सौ इक्यासी में आया था और ओ एस डेवलप किया गया था तीसरी जनरेशन में, जबकि एनालिटिकल इंजन जो है अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में डेवलप किया गया था। बात करेंगे पहले इलेक्ट्रोमैकेनिकल कंप्यूटर की, तो इनियाक उन्नीस सौ चौंतालीस ईस्वी में, आई बी एम चार सौ एक जो है दूसरी जनरेशन का कंप्यूटर था। फ्लिप फ्लॉप स्टोर करता है डाटा को सिंगल बाइनरी डिजिट में। ए बी सी जो है मैकेनिकल कंप्यूटर था और मेन फ्रेम कंप्यूटर जो है वो साइज में बड़ा होता है सुपर कंप्यूटर से, जबकि I B M P C industry start की थी आई बी एम ने और स्टोर्ड प्रोग्राम कंसेप्ट जो है वॉन न्यूमैन ने दिया था। तो बात करेंगे हम कीबोर्ड, मॉनिटर और ग्राफिकल यूज़र ऑपरेटिंग सिस्टम की, तो ये जो है तीसरी जनरेशन में इंट्रोड्यूस किए गए थे, जबकि जो है R G forty five U T P होता है, इसमें चार पेयर केबल होते हैं और वर्ड लेंथ पी सी का जो है एट बिट का होता है। बात करेंगे हम ए बी सी की, तो ए बी सी किस तरह का कंप्यूटर था, तो ये जो है स्पेशल पर्पस कंप्यूटर था, जबकि विंडो एक्स सिस्टम जो है उन्नीस सौ नब्बे में आया था और आई बी एम तीन सौ साठ जो है एक मेन फ्रेम कंप्यूटर है। उसी तरीके से जो है इनिएक यूज़ करता है डेसिमल सिस्टम और जो है प्रोग्राम ओरिएंटेड लैंग्वेज जो है उसे हाई लेवल लैंग्वेजेस कहा जाता है, जबकि सिंबॉलिक लैंग्वेज जो सिंबॉलिक लैंग्वेज है डिस्कवर की गई थी जॉर्ज बुले द्वारा, और जो है numeric cruncher informal name super computer को जो है सुपर कंप्यूटर का जो है इनफॉर्मल नेम है नंबर क्रंचर, जबकि आई बी एम चार सौ एक जो है मेन फ्रेम कंप्यूटर है। ठीक है जी, बात करेंगे हम थर्ड जनरेशन की लैंग्वेज की। थर्ड जनरेशन में क्या क्या डेवलप हुआ था, तो प्रोग्रामिंग लैंग्वेज वन थी, पास्कल था, बेसिक लैंग्वेज थी और टाइम शेयरिंग, ये जो है तीसरी जनरेशन में इन्वेंट किए गए थे। उन्नीस सौ पैंसठ की बात करेंगे तो डिजिटल इक्विपमेंट कॉर्पोरेशन द्वारा जो है पी डी पी एट डेवलप किया गया था और उन्नीस सौ इक्यासी की बात करेंगे तो आई बी एम ने जो है पर्सनल कंप्यूटर इन्वेंट किया था। और इन इंडिया परम आठ हज़ार जो है उन्नीस सौ इक्यानवे में सी डी सी पुणे द्वारा बनाया गया है।
कीबोर्ड की बात करेंगे तो ये तीसरी जनरेशन में बनाया गया था, जबकि माउस और ग्राफिकल यूज़र ऑपरेटिंग सिस्टम चौथी जनरेशन में है। इनिएक का वजन कितना था? इनिएक का वजन था तीस टन। और जो है मल्टी प्रोग्रामिंग और टाइम शेयरिंग तीसरी जनरेशन में आए हैं। आई I B M P C computer जो है उसमें 83 कीज़ थे। और जो है O M R O M R data transfer rate कितनी रहती है? तो ये रहती है 200 से 250 पेज पर मिनट। जबकि O C R popular font क्या है? तो इसका है ओ सी आर ए और ओ सी आर बी। जबकि ओ सी आर की स्पीड जो रहती है वो 1500 से 3000 करेक्टर पर सेकंड रहती है। और रैम में जो है वन राइट साइकिल होती है, जबकि ई पी रोम में जो है हज़ार साइकिल की राइट रहती है। ठीक है जी, उन्नीस सौ चौंसठ में बेसिक लैंग्वेज जॉन जी कैमी ने जो है इन्वेंट किया था। बात करेंगे हम यूनिक्स की। यूनिक्स जो है करेक्टर यूज़र ऑपरेटिंग सिस्टम था और ये जो है 1969 में आया था, जबकि डोस सेवन is a popular version. ठीक है जी, डोस का जो पॉपुलर वर्जन है वो डोस सेवन है। और Unix main language is assembly, बिल्कुल सही बात है। और किड्स, किड्स किससे रिलेटेड है? तो ये टेप ड्राइव स्पीड से है। और जो है Nortel is a network device, ठीक है जी, बट इज़ नॉर्टल, तो नॉर्टल क्या है? एक नेटवर्क डिवाइस है। और मरकरी, मरकरी किसकी टैगलाइन है? तो ये है इम्प्रूविंग योर पीसी। ठीक है, इम्प्रूविंग योर पीसी जो है मरकरी कंपनी की टैगलाइन है। जबकि एसर कहाँ की कंपनी है? तो एसर जो है ताइवान की कंपनी है। और बात करेंगे हम B S D, B S D Unix founder कौन है? तो ये है बिल जोए। और ऑप्ट्रॉन एंड ए एम डी चौंसठ बिट माइक्रो प्रोसेसर है, जबकि इंटरनेट जो है 1970 ईस्वी में विंट सर्फ और बॉब खान द्वारा जो है डेवलप किया गया था। उम्मीद है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो जरूर से वीडियो लाइक करें। लास्ट पार्ट जल्द ही अपलोड कर दिया जाएगा। Thank you and have a good day.